मनुनाच हाão, प्रजा पत्यी जो आए पुरमादेव तोच इश्वर्द आ है कzdh здоровo त्ष आनिसर्फवas something प्रजापति ला उत्पद्न के दिला है पुन्ह संग्ता के या प्रजापति ले इश्वर न मानता कि या प्रजापत्य ची उत्पत्य जाचा पसुन धालेले आहे त्याला अर्थात विश्नु ला तुम्हे इश्वर माना त्याला अर्थात विश्नु चा ना भी कमला पसुन या ब्रह्म्हदेव ची उत्पत्य जाले आस्टे मुले ब्रह्म्हद्यों इश्वर नाही तो त्याला निर्मान करना रजवाही कारण विष्णु तो उपास्याही अर्थ तो इश्वर आही आसे विष्णु उपासक सांगतात क्यों भागवत उपासक सांगतात मुग या भागवत मतावर्ति सुथा जे शैव उपासक आही शाक्त उपासक ते दोज़ देतात कि भागवान शिवजेंचा पायांचा शोद घहना साथी भागवान विष्णु असमर्थ ठरले मनुन जे शिवदेवानचा पायांचा शोद घहुशकत नाही ते इश्वर कु मैलम नारे शाक्त आर्थ शिवउपासक संग्तत जो पर इंत गनपति उपासक न्यास अथा खन दोज़ुश देतात कि अलते ईश्वर मन्ता पन थिर्परा स्वार अदार्द मद Đाच्या साथ जो परिंत गनपति उपासक नभगवान महाँद्वाने केलिनाई तो परिंत थ सब्सक्राइबक्राइबक्सुराइबक्स आपन हाजो नहाई आए कि पुर्व मतला दोश देचा आने आपलजे मत ही ताच्य स्थापना कराची। अर्थअ आप आपले देवते साभीमान गीएओं। अन्ने देवते चे उपशकना दोष देताद। आपले चे उपशे देवते स्रिष्टवाही मनुंतिला तुम्ही इश्वर मना। असा शुट्षी प्रामान गीएओं। मंत्र, अर्थवाद, कल्प, कल्प, इत्यादी कंच प्राह्मान्य की हुन, आपली उपाश्य देउता स्रिष्टा है, तीच इश्वर है असा सांगतात। मैं पुना सांगा के लिए एक्वी सावस्लोका मधे तेचा उतनी का सांगताना। एवं कती मतानी इत्याश्य किती मता है, किती उपाश्य देउता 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 है, किती उ गान्दा वर्थ ठिवलेवाप परिंत थाँ शेवुटी ते छाय खाली आजुन गेदिलेगे। काई नितत जहाड, श्याता जहाड है तैया नमदी मदी, रुइटी जहाड, बांबु जहाड, यह एका खाली आमबया जहाड, त्याली टानी कनसा आसता, त्याला उपास यह दिया उता मांदले आप मती लगन याविदी मेजे ती आपन देवकुरुपाने पा यह बांथो त अंतर्यामिनम आरभ्य स्तावरांते श्वादिनह संति अश्वत अर्क वम्षा देहे कुल दैवत्व दर्शनात अंतर्यामिनम आरभ्य स्तावरांते श्वादिनह संति अंतर्यामिनम पसुन सुर्वात केली कि आंतर्यामी मंजे सगलांचा आत्म दे रहातो आने सगलांचा नेमन करतो आसा आंतर्यामी पशन सर्वात के लिए आने शेवट कुठेकेला स्तावर आंत, स्तावर, मंजे जे स्तावर गे सुष्टितिल पदार थायत तुम्ची रुटे आशेल, बाम्बु आशेल, काय काय आनेक देवता मान देल, तित परेंथ या स्तावरा परेंथ देवता मान नरी उपास काहित, वाधिन हसंती, आनेक आहित पो नाते एक नाइत, आश्वत्थ आरक वांश देव कुल दैवत्व दर्शनात, आश्वत्थ, आश्वत्थ मंजे, पिंपल, आरक मंजे रूई, तिस आश्टे ना रूई, तिलाई देव मान, आने वांश मिजे बाम्बु, बाम्बु आव, पुज नी आ हैते शुधा, मनून इत परेंथ देवता माननारे उपास काहित, याचे पुडे जाउं तु माला सांगतो, आप मुझे, कोनाची उपासना कुठ है अशेल, यह पुड़ दाउन संग्तों आमचा काई महाराज मंदड़ इनिता तिया फेटा चेन उपर नची सोधा पूजा के देली। तिया आमचे काई उपासना कुठ है। करने माला मिलो देने सांगितले। माला मनला, दस्तेले आमचे उपासना कोनाची कुठ परिंता अशेल, आशेल आनेक मता है। आने त्या विशे उपासना काई आनेका है। अंतर हमी पशन सरवात के लिए स्थावर। स्थावर अंते ऐशमते स्थावरांता है। इसवादिना, इश्वरा मनला काया है उपाई उत्ता है। अनि संती, विवेड अने माता है उत्ता विवाद्र आहिँ tãoका सह। आपरेशिवादा न क्वापेद रुष्टा चरा इती आश्यंक्यों एनी आश्यंक्यों के लिए कि तुम्ही स्तावर पदार्थन्न इश्वरतो मानता यह आमाला कुठेए दिसत नाई स्तावर पदार्थन्न इश्वरतो मानता इश्वरतो मानता इश्वरतो आमाला का आश्यंक्यों कुठेए दिसले नाई सांग्ता आह अश्वत्थ अर्क वाउंशा देए कुलदै वत्वदर शनाथ अश्वत्थ पिमपला ची काई मुझाबा रुपानी का मनता इत न थे मुझा का मुझा बुपानी उपषना के देए आए अने के यह जालियम देए तेता तेंचे मोट मटे उट्स वाता ते मुझाबाशा उत्स वरुष्का आसंधे पुना आरक मज़ रुईची फुजा के लिए जाती ववंसी मज़ बाम्बू दी आता सए ने लगन मज़ दी दियो काई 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 क्या जाड़ के RPG थ्यान्ची वपस्न के लिए जाती कुला दैवत वा दर्शना, तेने जो सिने सरा तक है किया है आम शो कुला दैवति, यहां जावना पाइस, पॉला कहाट शूरित, यहां जाढ एक तिकले आल अलत्पड़ आम जाश्वाधित, यहां जाढ शुरित। एक बहुत खाड हो जादी आदास मालते वर्त थित्यु रकाइना वातमा लक्षत ने मावलिंच भागे थित्यु जाइन काइस बुद्ध्यायाने तशे उपसक्पना है। ननु एवं मतभेदे कश्य उपदे यत्वं, कश्य वहे यत्वं इती आकांशायां। आह। अथा यह उडे तुम्हे उपस्य दे उता सांगितल्या। उपस कई सांगितल्या। महता सांगा मी काई करू। कोना ची उपस्य न करू। तुम्हे सांगा। कोन्तमत ग्राहिया है, उपदे याहै। आनि कश्य वहे यह तुम्हाम, त्याज्यम। कोन्तमत त्याज्या है। अश्र विचरला ऐसता कि वहाँसे आश्यंकारिया से त्यल उत्यल्यतनः संग्तात। ग्राहिया आनि त्या जे हजो भाग आहे तद विशेक सांग्ताना निर्ण न आसागे देलाई कि जे कारण ब्रह्मा हे ते उपास्च आहे आनि कारे ब्रह्मा हे ना ते है आजा या आ से अतला अंतिम निर्णा złे आए पन हे इतकी दरीमत आसले तली पुरुशाने कोंत ग्रा प्रवाद श्रावाद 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 श्र न्याया गम विचारिनाम एक आयव प्रति पति श्यात साप प्यत्र स्पुट मुच्च दे न्याय गम विचारिनाम एक आयव प्रति पति श्यात साप प्यत्र स्पुट मुच्च दे न्याय गम विचारिनाम एक आयव प्रति पति श्यात साप प्यत्र स्पुट मुच्च दे न्याय गम विचारिनाम एक आयव प्रति श्यात साप प्यत्र स्पुट मुच्च दे आजुन शिद्ध हो इन मतली आणि कोटलाई रोगा सुझा मतली आपना सब्सक्राइब श्यात से लगते तो बारा वतो अगम विचारिनाम एक आपना आप्याव प्रति श्यात्र स्पुट मुच्च दे एचे विशिशन निर्ने कसा आई कोणी काई निर्ने केदलाई सार काई आचे मजित्य संगतत तत्व निष्चय कामेन न्यायागम विचारिनाम प्रति पत्ति श्यात्र सा अत्रापिस पुटम उच्च दे तत्व निष्चय कामेन न्यायागम विचारिनाम न्याय मन्जे युक्ती आणि आगम मन्जे शास्र यांचा विचार करनो हेज यांचा शील आहे आणि त्यांचा बाप्ति मधे सांगितल दाता कि तेशाम प्रति पत्ति ही प्रति पत्ति नाम न्यानम निर्न यहा येका एवशा त्यांचा निर्न ये प्रति पत्ति काया है एकच आहे आणि सा अत्रापिस फुटम उच्चे ते आणि तेजी प्रथिपत्य आहे कि वा तोजो निर्णे आहे तेजी द्न्यान आहे तेकस आहे स्पष्ट आहे असा या ठीकने सांगित लेला हे तत्व निष्चे कामेन न्याया अगम विचारी नाम प्रतिपत्ति एका एवस्यात तत्व निष्चे कामेन तत्व निष्चे इच्छया तत्व निष्चया विश्यास लिलीजी इच्छया काम मन्जे इच्छया इच्छे ने तया इच्छे या मक्तिया इच्छे चा द्वारे न्याय आगम योहो न्याय मंज़े युक्ति आनी आगम मंज़े शास्त्रम श्रुति युक्ति आनी आनुभव यांचा प्रामान्या द्वारे विचारन शीला नाम हेजे विचारकर्न हेज आन्चा शीला है केवल मलासवार्त आसने श्रुति युक्ति आनी आनुभुति या प्रबल प्रामान्यांचा आश्रेग्युन विचारकर्न हेज आन्चा शील म अर्थाथ निर्णई निर्णै यही जिर्णात uncle जिर्णले अर्फाद नीर्णै शन्प सिद्धांत सुधीले सगले संत एकत्र बसले कुट परियंत आश्मत गुरु परियंत आमचा गुरु परियंत भगवत पुजपाद आचारांचे जाहितना सदाशिव समारंभान। कियमा, नारायनम नमस कृत्या, नारायनम पद्मः वशिष्टम, शक्तियंच तत्पतर पराशर नंच, व्यासं शुकं गवडपदम्मांतं, गुविंद योगिंदर मताश शिष्यम, स्री शंकराचार मताश पद्मपादंच, हस्ता मलुकंच शिष्यम, तम्त्रोटकम वार् अन्यान अस्मद गुरुन पर यंत वंदे गुरु परंपर ही सगले एकत्र बसले आनि मग त्या सगलेंची प्रतिपत्ति आर्थात निर्णई द्न्यान एकाहा एवशाथ त्या सगलेंची एकस निर्णई केला आनि सा विप्रतिपत्ति स्फुटम तीजी विप्रतिपत्ति आर्थत प्रति पत्य आहे जे द्झान आहे निर्ण हा हे तो गात आहे कारन न ब्रह्म उपाश्य आनि कारी ब्रह्म् त्याज्य अर्थत कोंत ब्रह्म जो सब्सक्राइब करदुथ सगला नेकस निर्णय दिल आने हा निर्णय का है आसमत गुरुप परियंत आमचा गुरुप परियंत हा सगला निर्णय का है स्पष्ट आहे एचे मदे कोणता ही भेद नाही सा कीद्रुशी एत्यत आह सा प्रखिपत्ती ही तो निर्णय आर्था ते द्यान कोंते सिर्णय का है एत्यत आह तेल संगतात सा अत्रापिस पुठम उच्चे ते तीजी प्रखिपत्ती आहे तेज्य द्न्यान आहे तोजो निर्णय खाल संतंजा तो तो काहे स्पष्ट आहे तो कशार सवर्पाच आहे ताम एव प्रतिपत्तिम दर्शे तुम तद अनुकुलाम श्रुथिम पठति मंग ताम एव प्रतिपतिम तो जो निर्ने आहे प्रतिपतिम अंजे निर्ने क्यों अधन्यान दर्शे तुम ते दाखवने करता तद अनुकुलाम शृतिम पठती त्याला अनुकुलाशे जी शृति आहे कि यह निकाई निर्ने केला तो याश्रुति चमात्यमा तुनित्य सांक्तत मायाम्तु प्रकृतिम विद्ध्यान मायाम्तु प्रकृतिम विद्ध्यान मायाम्तु प्रकृतिम विद्ध्यान मायिनंतु महेश्वरम मायिनम्तु महेष्वरं अश्यावयव भूतैस्तु अश्यावयव भूतैस्तु अश्यावयव भूतैस्तु व्याप्तं सर्वमिदं जगत् मायाम्तु प्रकुतिम विद्यान मायिनम्तु महेष्वरं अश्यावयव भूतैस्तु व्याप्तं सर्वमिदं जगत् मायाम्तु प्रकृतिम विध्यान मायिनम्तु महेश्वरम अश्यावयव भूतेष्टु व्याप्तं सर्वम इदम जगत। मायाम्तु प्रकृतिम विध्यान मायिनम्तु महेश्वरम अश्यावयव भूतेष्टु व्याप्तं सर्वम इदम जगत। मायाम्तु प्रकृतिम विध्यान मायिनम्तु महेश्वरम अश्यावयव भूतेष्ट। इश्वर हा मायायाह इश्वर हा मायेचा जो इश अर्थात नियामक आहे इश्वर आहे तम महेश्वरम आभू त्याला महेश्वर अश्यावयव भूतेष्ट। आनिया महेश्वर अर्थात माया उपदिक देश्वर आहे त्या चैतन्याचा अवयव भूतेष्ट। इश्वरम इदम जगत व्यापतम। इश्वरम जगत या परमेश्वर हा चा जेकाई अवयव आहे त्यावतेष्ट। आर्थात इश्वरम जीव आहे त्यावतेष्ट। मकते जिकाई आपन चावरेश्वर लक्ष जीव हनतु। हे सगले त्याव परमात्मेश्वर का आहे त्यावयो आहे त्यावतेष्ट। आर्था चराचे रूपा ने तोच या ठीकानी नटलेला आहे। आस तु सर्वम इदम जगत व्यापतम। यापतम नम ततम। या परमात्मेश्वर जगत का आहे के देला हे। व्यापलेला है आसा सकल संतनी विचारशील पुरुषानी निर्णे के देला है आसा ते इश्वर सरुपा विशयी ही जे त्यांच मता है ही त्यांनी सांगित देला है मायाम एव प्रकृतिम आर्थ नाम जगत उपादान कारनम विद्यात नाम जानियाद माया माया हेच आर्थ आत माया मंजकोन प्रकृतिम आर्थ तीन गुनांची सम्यावस्ता प्रधान ती प्रधान काहे जगत उपादान कारनम जगत उपादान कारनम तेला जगत उपादान कारनम विद्यात नाम जानियाद तेला जगत उपादान कारनम जानाव आनि माया उपदन करना है मायी नंतु अर्थत मायी मंजेच माये चा नियामक जला आपन काया मनतो माया धीश महेश्वरस मनतो तो या माये पेक्ष्य वेगला है जला माया उपाधि अस्यास्ति समाया वि कि वा मायी नम तम माय उपाधिकं अंतर्यामिनम एव महेश्वरं नाम माय धिश्टातारं निमित कारणं जानियाद या जगताच जे परिनामी उपादान कारण नहे ती माय आहे आनी निमित उपादान कारण को नहे कि या माय चा उपाधिक चा स्विकार करून मायो पादिक जो अंतर्या में आहे अंतर्या में आर्था तो माये चाही नेमन करतो संफुन जगाचा नेमन करतो जगाचा नेमन करतो पन माये चाही नेमन करतो तो अंतर्या में रुपाने महेश्वरम आर्था माया अधिष्ठा आतारम माये चाही अधिस्ठान असलेला जो या जगताच निमित कारना हे तम महेश्वरम जानी या त्या महेश्वराला कि वा त्याला महेश्वरास जाना वो आनि तत अश्य जगता हा इश्वरा हा नियामक हा इश्वरा हा तोच या जगताच नियामक अर्थात इश्वरा हे अश्य माई नहा नाम महेश्वरश्य अवयो भुताई ही नाम आउंश रुपई ही चरा चरात्मकाई ही जीवा ही कृत्सनम जगत इदम जगत व्याप्तम इती अश्याहा सुते ही अर्थ हो अश्य माई नहा अश्य या हजो माई आही अर्थ हत महेश्वरश्य अवयो भुताई ही या महेश्वरश्य अवयो भुताई ही या अवयो भुताई ही या महेश्वरश्य अवयो भुताई ही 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 अव आउंश रुपाने संपुर्न चरा-चरात्म के ही जीवाई, संपुर्न चर आनि आचर या रुपाने सगले जीवाई ही खुर्ष्णम इदम जगत व्यापतं। अंज्वा सम्पूर्ण गृत्यों चोजरी आर्थ आने चोज अपरमात्य democrat है उपादे यह आही आशाया ठीकाने सार उपाने शुतेने सांगेतले लाए शुते चा का यह आरथ आहे आशाहा शुते यह शुते चा आरथ आहे आनि याला न मानता कही काई मंडली परिछिन रुपा आने भगवन ताची उपासना करतात त्या विशे सांगतास्ताना स्वामी मारा सांगाईचे कि कही जी मंडली आहे ती फक्त मुर्ती मधेच देव मानतात आनि त्या मुर्ती ची उपासना करतात मग त्या विशे स्वाय मारा सांगाईची कि एक जो मुर्ति उपासक आही मग तो मुर्ति उपासक पहातास्ता ना स्वाय मारा सांगाईची ते मुर्ति मादे काही तुझा काई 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 अव्गे ब्रम्ह strangers..? अव्गे ब्रम्ह रूप अचरा अचरी आइछेस मंग प्रतिमा तो देव काई सानवी, मंग प्रतिमे मजे देव नाई का, सगडिकल जदेव आही, आपलेला ते महीती, ते आपले इथा ते आचारी आई छे ते, अमाल संस्क्रुट शिक्वाईला, हाँ, तेंचे ते, काई तेंचे सांप्रण देश नावी ते, आरे समाज, आरे समाज में दासे सांगीतल जात, कि तेंचे जे मुख्य आचारी, ते एक दा भगवन ताचा दर्शनाला गेले आसताने, ते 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 देव तेचा नेवेद्य उंदेर खात होता, मग यानने ते पाहिल, जी देव ता आपले नेवेद्या रक्षन करू शकत नाई, ते उ आपले नेवेद्या रक्षन करू शकत नाई, मग तेने याच सांगीतल जात, कि मुर्ती में दार भगवन आसे, तो अपले नेवेद्या बाजोला केले पाहिए, उंदेर को नेवेद्या खाने चाहिए, तो जिसको उनने प्रशन पूछा, उनने उसको जबाब देया, औरे जो नेवेद्या को खा रहा है, वो भी तो इश्वर है, तो किसको हाटाई, सगले जर इश्वर आसे, तेने खाऊ दिल, कि वह हाटाऊला नाही, आमचे श्रीमाद भागोता मधे, जड़ भटत राजया सांगता, तेन ना तेन चा भावाने शेतित राखन कराई सांगीतल, तो कि उन्रेला हाटवाईला काशला पाई जी, पन त्यांची तशी बुद्ध्य जल्या आने तेमक मूर्ति पुझे चा तेने निश्यत गिदलाई, तेन चा मतामधे मूर्ति पुझे करित नाई, मननन आपलेला हेजे आप अपलेला मताने सगल दरी आ आचार ने विच्छ आणिवार करून युक्ती अनुभुती आनि शास्र प्रामाने दौरे आनिलीने केला असला तरी पन कही का लोकांच जेमत आहे ना कि कही का आशे ना आम चस्कर त्याला कही दूसर पर जेए नाई त्याला मन्तात स्वभाव दुरतिक्रमाहा स्वभाव आस्तो त्याचा उलंगान करने शक्किने आपन मन्तुना आसका यांचा हा स्वभाव चाहे यान निमनुन त्याला संगितले स्वभाव आला आउशद नस्त और स्वभाव दुराग दिक्रमाहा त्या दुरागर है सोडला पाईजे आणि शुर्टी युक्ति प्राम्माने द्वरे जान्नी विचार के देला है त्यांचा मताचा आपन अनुसरन के लपाई जे मार्ग दाओने गेले आधि दयानिधी संतते तेनेची पंथे चालो जाता नपडे गुन्था को ठेक आई अदि मनों 12 मार्गाने आपन के लपाई जे वेध बोदित संतान मोदित जो मार्गा आइ त्या मार्गा जा पंशेवन के लपाई जे अथा पुड़े आनकि जो निर्णी आए तो सांगता नीथे सांगतात एतत शुत्य अनुसारेन इश्वर विशयो निर्नय यहा युकता इत्या हो एतत शुत्य अनुसारेन ही जात्त वर शुत्य सांगित लेना तया शुत्य अनुसारेन तया शुत्य चे अनुसार इश्वर विशयो निर्नय यहा युकता हो इश्वर विशे तेने जो निर्णे के देला ही ना कि माया जगताच उपादन कारना ही और जगताच निमित कारन कुना ही तो परमात्मा ही अर्थत अभिन्द निमित उपादन कारन तो परमात्मा ही और जो इश्वर आ ही तो निमित उपादन कारना ही हाजो निर्णे के देला तो युक्त आहि असि या ठिकनी संग्तत या पुड़िछा श्लो का द्वरी इति शुत्यनु सारेण इति शुत्यनु सारेण इति शुत्यनु सारेण न्यायो निरनयच्वरे न्यायो निर्णय हिश्वरे तथा सत्य गुरुधस्यात न्यायो निर्णय हिश्वरे तथा सत्य गुरुधस्यात न्यायो निर्णय हिश्वरे तथा सत्य गुरुधस्यात तवरां देश्वादिनाम इती शुत्यन सारे न न्यायो निर्णय हिश्वरे तथा सत्य गुरुधस्यात तवरां देश्वादिनाम हाजो पुरुपक्षा है न हाई याचे माना मदे खुब काई विशे क्यों आशे दरलेला है तो सांगतो कि तुम्ही जो इशोर सोरुपाचा निर्ने के दिला है तो न्याय आहे युकता आहे निर्ने कोनता केला पन हिया गोदर समझले तर आप लात्याची शांका समझन पूड़ी निर्ने काई केला है जगताचा उपदान कारन माया आहे आनि तो परमातमा निमित्त कारन आहे आनि त्या परमातम्याचा अवयवानी इदम सर्भं चरा चरात्मकं जगतम व्यापतम त्या परमातम्याचा संपूर्ण अवयवानी त्या संपूर्ण जगत काया है व्यापताई मन्जेद परमातम आश्या शिवाय भिन्न कोंति ही वस्तु जगा मदे नई मत्ता परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनन जया। आश्या शिवाय भिन्न कोंति ही वस्तु जगा मत्ता परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनन जया। आश्या शिवाय भिन्न कोंति ही वस्तु जगा मत्ता परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनन जया। आश्या शिवाय भिन्न कोंति ही वस्तु जगा मत्ता परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनन जया। ते भूत नाई तो तो माने जे भगवन्त जननोहे आउगा जनार्गन। तो मख सगलाज जनार्गनासेल तमक वादा सवीषर हेला काकुटे। मुग्तु मी कोनला ये देव माना ना। स्तावरां परंद नाये अनकित चाह खले जावन्तु मला। जला कोनला देव मानाई जेन त्याला माना। तो तो काया है तोच त्यारूपाने नटलेला है आनि मनुन तथा सती स्थावरां तेश वादिनाम अविरोधा स्थाथ सगलाज परमात्मा यतमाग वादाच विशेर अहला कुटए आनि मनुन आसि ते ने कैसे के दिले है शंक के दिले पा शंक को तहा युक्तम इती आशंक, शुल्वतिला निर्ने के अला कि शुति चा मतानुसार इश्वराच्छ स्वरुप सांगित लेला है उत सर्वत्र इश् या परमात्म्याच्या अवयवानी व्यापता है, मन्जे संपूर्ण इश्वर रहला किनाई, आसाजो निर्णे के देला है, हा सर्व पक्षानना मानने भाईला पाईजी, करांका, कोनी कोनला जो इश्वर मानता, जाला कोनला मानता, तो कोना है, इश्वर था है, और भगवन जाजा देवत्यकी उपास्न करतात ना त्यार उपाने तो ती शगलिशिवा ती मलास्प्राप्त होती आने मनुन तो निर्णय के लिए योग्या है मग पुना शंका के लिए कुता हा युग्ता हा इती आशंके मक्तु मीजो इश्वर माननेला है शुतिचा मतनू सार तो युक्त कसा हे तो योग्य कसा हे न्याय कसा हे आशिकेली शांकतेला उत्तरे तत सर्वत्र अविरुधत्वात सर्व वादयान शी आमसा अविरुध आसले मुले करन कोनी ना कोनी जाला कोनला इश्वर मानलेला है ते आमचा भगवनताच काया है रूपा है मनुन आमचा कोनाशी विरोध नाई अविवादो अविरोध धस्य आमचा कोनाशी विरोध ही नाई और आमचा कोनाशी वाद ही नाई कारंका जाची कोनाची तेनी उपास ना के दिला है ते आमचा परमादमाचास का है सुरुपा है सर्वम खल्विदम ब्रह्म सगलज ब्रह्म सुरुपा है आशा सुरुपाची याठिकन ही इश्वर सुरुपा विशेजो निर्नाई दिला है ते सांकतात मनुन आमचा कोनाशी विरोध नहीं सर्वस्यापी इश्वरत्व अभ्यूप गमात न के नापी विरोध इति भाव सर्वस्यापी इश्वरत्व अभ्यूप गमात सर्वस रुपाने तुम्ही इश्वरत्वाचा आंगेकार केला असले मुले न के ना पी विरोधा इती भावा, मा कोना सी ही विरोध येनार ना ही, करनका सर्वच इश्वरूपाने व्याप लेला ही, इश्वराच क्या ठीकाने का आही, नटलेला ही यह विश्यास सांगीत ले जाता कि भगवत पुझ्यापाद आचारें चेकर काही मंदली गिली अनि मग त्या चापएकी एक जन सांगु लागले कि आमचे गुरुजी माया मानत नहीत, काई सांगीत ले, आमचे गुरुजी माया मानत नहीत, अनि तुम्चे गुरुजी माया मानत नहीत, आपन एक जालो, आप बाउध माता चानुयाई गेला होता, चुन्यमादी, अनि त आश्टर रंत ची तो उत्तरास है कि आमच्या मतमदे माया मानत नाई आसन आई मायेची आमि केदेली कलपन आहे कि या सगल जगताची संगती सांग आमि तो माया नाहिस मनतू फक्त परमातमाचा है पन तुम्हाला जगताची जी आनुभूती येते प्रचिती येते तेची संगती सांगने साथी आमि मायेची केदेली कलपन आहे माया मानत नाई आमि सत्य माया मानत नाई आन तुमी ही मानत नाई पन तुम्च्या मान्या मदे आम्च्या मान्या मदे फरक आहे बाव बरवर न ओग रहा औहु आने मुणुन माया कही मंदली मानत नाई पन भगवत पुजबाद आचारयनी जी माये चा सरुप मानले लायी सन्नापे भिन्नापी उभयात्मिकान। तेला सतेय महंता इतने आथा तोच विशे पूढेय ना रही विरोजिक धर्म, एका काला मदे एक आधिकरना मदे रहूशकत नहीं मग Кाय माना मंग आचरनी सांगितला मदला पर जये कुन्ता सद आसत विलक्षन आनिर वचनिय 22hip मन्जे चाय, मिथ्या, यह जारतर काय वत्त, मा, या, मा मन्जे नाहि, आनि या मन्जे जी, आमितीचा सौरुपाने सांगीतलेले पर तुमीदशी मानत, तशिनै अविद्यय ने नावे, मी विध्यमानाची नवे अविद्याची सो मुखे सांगता शित अविद्या सांगतलेटीचा सौरुप अश एठिकानि जो निरुने के देलाहे तो यह ठीकने सांगतात मुनुन आमचा कोनाशी विरोधाई नाही आनि विवादाई नाही पुना सांगा किली ननु जगत प्रकृती भुता यहा माया यहा किम सो रुपाम यित्यता आहो तो मन्तो आहो जगताच उपदान कारन रुपाने तुमी माया सांगिती जगत प्रकृती भुता यहा माया महनता पंती चे लक्षन सांगित लपाई ती यह पुर्चे श्लोकादवरी सांगतात पाब माया चे यम तमो रुपा तापनिये तदी रनात अनुभूतिम तत्रमानम अनुभूतिम तत्रमानम प्रतिजदने शुतिस्वयम प्रतिजद्ने सुरुतिस्वयं मायाचेयं तमुरुपातापनिये तदिरनाथ अनुभुतिम् तत्रमानं प्रतिजद्ने सृतिम् स्वयं मायाचेयं तमुरूपा तापनिये तदिरनात अनुभुतिम् तत्रमानं प्रतिजद्ने सृतिस्वयं मायाचेयं तमुरूपा तापनिये तदिरनात अनुभुतिम् तत्रमानं प्रतिजद्ने सृतिस्वयं मायाचेयं तमुरूपा तापनिये तदिरनात अनुभूतिम तत्र मानम प्रतिजदने शुतिही स्वयम इयम चमाया तमो रुपा तत्र अनुभूतिम मानम शुतिही स्वयम प्रतिजदने आता माये चो सो रूप सांगत अस्ताने सांगित लेला है कि ही जी माया है इयम च माया आनी च मंझे आनी इयम माया तमो रूपा ही जी माया है तमो रूपा यार्थत तमहा रूपा है कि वा रूपम यश्या सा तमो रूपा तेचेतम हे सो रूप आई, तम कुणात मक जिमाया है, ही तम रूप माया, तेचेतम काई सांगितलेला है? तम रूप सांगितलेला है मग ये कुठ सांगित लेला है तापनिये तदी रनात तापनिये जे उपनिशे दाहे अर्ता नुरुषिय तापनिये उपनिशे दामधे त्या माये चो तमुरुपाने वर्णन के देला है आनि मग या ठिकानी काय प्रमान आहेते सांगता तत्र आनुभुतिम मानम शुतिही स्वयम प्रति जदने त्या माये विशयी प्रमान सांगतास्ताना आनुभुतिहेच मानम नाम प्रमानम आहे मजी माया मानाईची काश्य मुले आपले आनु भवाले येती मनुन माया मानली पाईजी आस शुतिने स्वाता प्रचितन्य करुन सांगितली लाई कि ते मायेचा प्रचिती विशय आनु भव हेच काया है प्रमाना है इयां माया तमुरूपा ही माया कशाही तमुरूपा ही कुत है इत्ति अत कुठे सांगीतली माया तमुरूपा सांग्ता ताप निये तदी रनात Nah Sh April patients are there माया चे तम रुपा इती तापने उपने शेदी तम रुपत वश्य अभिधानात इत्तेर था च आनि माया तमो रूपा इती, माया तमो रूपा है आस तापने उपनेश दिनुरुष तापनेश दिनुरुष तापनेश दिनुरुष तापनेश दिनुरुष आपनेश दामदे तमो रूपा त्वस्च आभिधाना त्या माये तरूप कसा है तमो रूपा ने ती च कथन के माया यहा तमु रुपत्वे किम प्रमानम इती आकांशायाम आह अनुभूते हे इती शुति एवात्र अनुभवा प्रमानम इती प्रति जानिते इत्याह। माया यहा तमु रुपत्वे किम प्रमानम माये चा तमु रुपा विशे काई प्रमाना हे इती आकांशायाम आशिदर कोना चा मानाम इती आकांशा आर्थात इच्छा उत्पन धरित सांतात अनुभूते हे तत्र प्रमानम आनुभव हाच या ठिकाने काई प्रमाना हे माया आर्थात आध्यान या विशे काई प्रमान आहे अपले स्वतला जा आनुभूती येते ही चे आठेकाने काई प्रमान आहे इती आस शुती ही एवात्र आनुभवा प्रमानम इती प्रति जाने आस शुती ने सांगित लेला हे कि मायेचा स्वरूपा विशे माया तम रूपा ह यह विशय प्रमान कोना है आनुभाव प्रमाना है आस शुरुतिने प्रचित्न्य करुण सांगित लेला है तत्र त्या मायेचा सुरुपा विशय आनुभुति हेच प्रमाना है आस शुरुतिने प्रचित्न्य करुण सांगित लेला है मगाता पुनस्का येते कि कोंता आशानव वहाई के तिथे मायेचा तम गुंन रूपा ने कि वतम रूपा ने वरननग लेला है तो याचे विशेजो विचर आये तो सांगता तत एतम जडम मोहातमकम ती माया जडम मोहातमक स्रुपा चाहे आशा सगर्यान सानव वहाे अनाश शुतिने प्रच्छत न करून सांगेत लेला है या विशय सवी चरापन उद्या करूए पुंडली का वर्दा हरिविठ्थल श्रीद नान देव तुकाराम पंधरिनात महराज के जै सद्गुरु नाने शुर महराज के जै जगत गुरु तुकाराम महराज के जै सद्गुरु जोग नाने शुर महराज के जै नानदेवतु काराम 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 न ज्यान देव तुकाराम, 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 ज्यान देव त झाल